है अब हलो दोस्तों इसके में आपका स्वागत है आज हम बताएंगे स्लाइं मशिन में स्वीं बार-बार तूड़ती है यह दिखें दोस्तों यह स्वीं किता नीचे तक है देखिए ऐसा नीचे तक सुए रहा तो अंदर जाकि बाबिन केस को और शेटल को लगते सुझ तू है थे और आज इस नेल्वर को कई से शटल में इस चीषटल में कैसे सट करना है और कैसे इसको कहां तक सट करना है या सब कुछ इस डीटेल इस वीडियो बादें इस चलिए दूस्तुन देखते रहे सबसे पहले हम यह सूइन को आज कहां तक रखना है यह बताएंगे दोस्तों सबसे पहले तो यह सूइन यहां तक नहीं रहना चाहिए यह बहुत ज्यादा नीचे आ गया देखिए ऐसे गुमाते वक्त यह शेटल को भी लगता है लगके तूड़ जाता है यह देखिए बहु कि शटल के पास लगना चाहिए देखिए अभी मैं इस नट को यहां से लूज कर लेता हूं इसका होल होता है यहां से यह लिंक लूज करने का रहता है यहां पर और यहां से हम स्कूलर को डाल कर इस तरह से उस नट को लूज कर लेता हूं यह नीचे तक नीचे रहना चाहि यह नीचे जब इसा नीचे रहा तो ही यह आपको नट लूज करने को मिलेगा आप तो अज़िए अब यह लूज हो गया सुझी अब इसको एडिक अभी लूज हो गया यह वाला से यह साईड इसको ऊपर रखना चाहिए इस तरह से ऊपर अनाची है और यह नेडल बार को यह देखिए इसका स्विंग का नोक शेटल के जर्दासा नीचे रहना चाहिए दिख रहा है आपको यहां पर यह देखिए शेटल का नोक यह स्विंग का नोक यहां तक ही रखना चाहिए उसके बाद इस नट को फिर से टाइट कर लेना चाहिए जो लि यह वाला नट अभी फिलाल टाइट हो गया है यहां से टाइट करने का रहता है यह यहां पर नट होता है इसके अंदर और इसको टाइट कर लिया है भी मैंने और इसको अच्छी से और एक बार टाइट कर लेता हूं यह देखी दोस्तों यह वाला टाइट हो गया है और यह व स्विंग का यहां पर दिख रहा देखिए इतना सा रहना चाहिए नीचे तक और ज्यादा नीचे रहा तो आपके शटल में शटल के ऊपर लगता है और नहीं तो उसके बॉबिन के इसको लगके स्विंग बार बार तूरती है इसलिए इस तरह से इस नेडल बार को सट कर लेन चाहिए और ज्यादा नीचे भी नहीं होना चाहिए और ज्यादा उपर भी नहीं होना चाहिए चलिए दोस्तों हमरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो में स्विंग के राड को कहां तक रखना चाहिए इस टे तरियों